Hello everyone, this is Aakanchha Rai and I welcome you all to my channel. So in this video हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपना chapter which is electric charges at rest. Okay, so ये थर्ड सेशन है इस चैप्टर का और दो पार्ट ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं। So for understanding the basic concept of this chapter जो स्टार्टिंग में हमने चार्ज से रिलेटेड किया उसके लिए आप फर्स्ट टू पार्ट देख लीजिए। एंड यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं with the topic earthing, right. तो अर्थिंग में आप एक टर्म जो है वो निकाल सकते हो जो आप जानते भी हो, फेमिलियर हो उससे बहुत अच्छे से, विच इज़ अर्थ, राइट। अब ये तो कोई ऐसा टर्म नहीं जो हमें समझना है अलग से, हम सबको पता है कि अर्थ पे हम रह रहे हैं, ठीक है। तो फिर ये टर्म हमने क्यों लाया, क्यों हम अर्थिंग टर्म यूज कर रहे हैं? कुछ ना कुछ तो रिलेशन है ना अर्थ से, बिल्कुल है। क्या रिलेशन है? जो भी एक्स्ट्रा चार्ज प्रेजेंट होता है किसी भी रीजन से, अगर कोई एक्स्ट्रा चार्ज प्रेजेंट है, सबसे कॉमन एग्जांपल हम ले लेते हैं, ठीक है। सबसे कॉमन एग्जांपल आपके लिए क्या है, जब भी बहुत तेज बारिश होती है, you see what thundering हो रही है, लाइटनिंग हो रही है, होती है ना, तो उस लाइटनिंग का बहुत हार्मफुल इफेक्ट भी हमें देखने के लिए मिलता है। आप न्यूज़ में देखते हो कि ऐसा हो गया, ठीक है। तो उसका जो एक्स्ट्रा चार्ज है उसे हम क्या करते हैं, उसे हम अर्थ कर देते हैं, ठीक है, अर्थ को पास कर देते हैं। आप समझ लो ना, अर्थ को बोलते हैं कि इतने बड़े हो, इतना ज़्यादा, इतनी पावर है तुम्हारे पास, तो क्या करो, जो एक्स्ट्रा चार्ज है जिससे हमें हार्म हो सकता है, जिससे हमें प्रॉब्लम हो सकती है, उस चार्ज को आप ले लो, ठीक है। तो अर्थ को हम क्या कर रहे हैं, हम अर्थ के पास चार्ज को पास कर दे रहे हैं। क्यों पास कर दे रहे हैं? सो that हमें प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। आ, जब भी बारिश होती है, बहुत ज़्यादा थंडरिंग लाइटनिंग होती है, तो हमें पता है कि हम सारे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस को ऑफ कर देते हैं। इनफैक्ट आप देखते हो कि इलेक्ट्रिसिटी भी क्या हो जाती है, कट हो जाती है। क्यों? सो that उसका कोई सीरियस इम्पैक्ट ना पड़े, राइट। और उसके साथ साथ और क्या हम प्रिकॉशन लेते हैं, हम करते हैं प्रोसेस किसका, हम करते हैं प्रोसेस अर्थिंग का, कि जो एक्स्ट्रा चार्ज आ रहा है जो हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, उन चार्ज को हम क्या कर दें, उन चार्ज को हम बड़े अच्छे से अर्थ को पास कर दें, ठीक। Let us speak about for few more examples. आप देखते हो थ्री प्लग वायर, आप देखोगे जो हेवी इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं ना, लाइक आयरन हो या फिर आपके घर में रेफ्रिजरेटर हो, you see कि उसके कितने होते हैं प्लग, थ्री, थ्री प्लग्स होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उसमें से एक जो पॉइंट होता है ना, एक जो पिन होता है, that is for earthing process. यहाँ पर जो चार्ज आ रहा है, राइट, तो उसमें जो एक्स्ट्रा चार्ज है जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं और जो क्या कर सकता है, खराब इम्पैक्ट डाल सकता है, जिससे हमें प्रॉब्लम हो सकती है, उस एक्स्ट्रा चार्ज को ये अर्थ को दे दिया जाता है, ले लो तुम, ठीक है, तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हमें बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक्स्ट्रा चार्ज किसे शिफ्ट कर दिया जाता है, किसके पास भेज दिया जाता है, अर्थ के पास। तो अर्थ के पास एक्स्ट्रा चार्ज को भेज देना, इसी प्रोसेस को हम कहते हैं अर्थिंग। ठीक है, अभी तो ये बड़ा आसान है कि अच्छा हमने अर्थ को चार्ज पास कर दिया, एक्स्ट्रा चार्ज था, अर्थ को दे दिया, but how do we do this thing, right? हम ये कैसे करते हैं इज आर नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसी क्वेश्चन को हम सॉल्व करने जा रहे हैं अपने इंटायर सेशन में। बहुत ही अच्छा है टॉपिक, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि टफ है, नहीं। Let us go with the sentences now. Suppose a negatively charged object is put in contact with the earth. Let us say कि कोई चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, charged object you have understood कि एग्जैक्टली क्या होते हैं अब, राइट? वो कैरी करेंगे पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज, ठीक? तो कोई भी चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, या तो वो नेगेटिवली होगा या तो पॉजिटिवली होगा। हम यहाँ पर नेगेटिवली की बात कर रहे हैं। अगर हम उसको अर्थ के कॉन्टैक्ट में लाते हैं, अब यहाँ पर आप नेक्स्ट लाइन जो देख रहे हो, this one, okay let me show you, this contact can be brought about इधर बाय ए मेटालिक वायर और even by touching it, right? Touch करके या फिर किसी मेटालिक वायर से। क्या करा हमने, मान लो कि कोई, अ, चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, ठीक है, नेगेटिवली चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, तो हम क्या करेंगे, उसको टच करके या फिर एक मेटालिक वायर कनेक्ट करके, let me show you, let me show you this, हाँ, ये कोई मान लो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, तो या तो हम इस टच करके, ये मैं टच कर रही हूँ मेरे हाथ, मेरा हाथ, ठीक है, टच करके या फिर किसी मेटालिक वायर के हेल्प से। अब यहाँ पर दो चीज़ क्यों दी गई है, क्योंकि हमेशा हम चार्ज ऑब्जेक्ट को टच नहीं कर सकते, क्योंकि ये हम, हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक भी हो सकता है, हमें शॉक लग सकता है, ठीक है। तो अगर लाइट चार्ज्ड है या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो we can touch it, but अगर वो हेवीली चार्ज्ड है और उससे करंट लगने का, शॉक लगने का, अ, एक टेंशन है, तो हम क्या करेंगे, उसे टच नहीं करेंगे। इंस्टेड ऑफ टचिंग इट हम क्या करेंगे, उसे मेटालिक वायर से कनेक्ट करेंगे, क्लियर। और उसे जब हम मेटालिक वायर से कनेक्ट करेंगे तो उससे क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा चार्ज प्रेजेंट है किसमें, इस चार्ज्ड ऑब्जेक्ट में जिसकी हम बात कर रहे थे, this one I just you see this one, ये इस चार्ज्ड ऑब्जेक्ट में जो भी एक्स्ट्रा चार्ज प्रेजेंट होगा वो क्या हो जाएगा, वो अर्थ में पास हो जाएगा, ठीक है। हम चार्ज्ड ऑब्जेक्ट ले रहे हैं, हम उसको टच करें या फिर हम मेटालिक वायर के थ्रू उसको कनेक्ट करें अर्थ से, तो उससे क्या होगा, जो भी एक्स्ट्रा चार्ज उस नेगेटिव चार्ज ऑब्जेक्ट पे था वो पास हो जाएगा, कहाँ पर, अर्थ में पास हो जाएगा। मैंने कहा अभी अपने को अर्थ को सारा चार्ज भेज देना है। Thus, the object on losing the extra charge becomes an uncharged object. Now, what does this mean? ये बहुत अच्छे से आपको समझना है। अगर ये समझ लोगे आप तो कॉन्सेप्ट आपका बहुत हद तक क्लियर हो जाएगा। ये कंटेन करा हुआ है किसी बॉडी ने चार्ज, ठीक है, charged body, uncharged body, charge object, uncharged object हम पढ़ते आ रहे हैं। मान लो इसमें कंटेन करा हुआ है इसने टेन फोर, फोर फाइव, हाँ ठीक है, फोर पॉजिटिव चार्ज, आपको पॉजिटिव नेगेटिव का कॉन्सेप्ट पता है, और इसने कंटेन करा हुआ है वन टू थ्री, तीन नेगेटिव चार्ज, ठीक है। अच्छा ठीक है, यहाँ पर नेगेटिवली ऑब्जेक्ट था तो नेगेटिव हम लोग एक काम करते हैं, नेगेटिव के नंबर बढ़ा देते हैं। Let us से यहाँ पर आप काउंट करो, एट नेगेटिव चार्ज बनाया है मैंने, और पॉजिटिव चार्ज कितने हैं, चार, तो लिख देती हूँ यहाँ पर, ये हो गए चार और नेगेटिव चार्ज हो गए आठ, ठीक। तो यहाँ पर अगर मैं पूछूँ कि यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को हम चार्ज कहेंगे कि अनचार्ज कहेंगे, तो एज because यहाँ पर एक चार्ज ज़्यादा है, एक चार्ज ज़्यादा है मतलब कि नेगेटिव ज़्यादा है, नेगेटिव चार्ज, एक चार्ज मतलब मैं पॉजिटिव की बात करूँ और नेगेटिव की बात करूँ तो इन दोनों में से नेगेटिव चार्ज ज़्यादा है, और कितना ज़्यादा है तो चार टाइम मतलब फोर यूनिट ज़्यादा है पॉजिटिव चार्ज से, तो इस हम ऑब्जेक्ट को कहेंगे चार्ज ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पर एक और, एक और केस समझो, एक और केस यहीं पर समझो। ये मैंने बना दिया चार पॉजिटिव चार्ज, ठीक, ये मैंने बना दिया charge negative charge. Tell me, जल्दी सोचो और बताओ कि ये ऑब्जेक्ट जो है ना, ये सुंदर सा ऑब्जेक्ट जो है, ये चार्ज होगा कि अनचार्ज होगा? आप सोचोगे, आप बोलोगे कि मैम चार्ज होगा, क्यों? क्योंकि मैम हमें इसमें चार्ज दिख रहा है तो ये चार्ज्ड ऑब्जेक्ट होगा, बट नो, ऐसा नहीं होता है। अगर किसी ऑब्जेक्ट में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज इक्वल होते हैं, you have to focus on this very properly, अगर किसी ऑब्जेक्ट में नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज इक्वल होते हैं तो यस, ऑब्जेक्ट चार्ज कंटेन कर रहा है, और आप सीनियर क्लासेस में पढ़ोगे इसका कॉन्सेप्ट। लेकिन चार्ज कंटेन करने के बाद भी हम इसे कहते हैं अनचार्ज, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एक दूसरे से क्या कर लेते हैं, दोनों एक दूसरे से फ्रेंडशिप कर लेते हैं, बोलते चलो ठीक है हम दोनों इक्वल हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। इस ये हमारा जो है ना, ये जो हम ऑब्जेक्ट हैं हम अनचार्ज हो गए क्योंकि हमने इक्वल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज रखा हुआ है, राइट। बट इसमें आ जाओ, this one, इसमें क्या है, एक चार्ज ज्यादा है, कौन सा ज्यादा है, नेगेटिव चार्ज ज्यादा है। कितने यूनिट ज्यादा है पॉजिटिव से, फोर। इनफैक्ट फोर से फर्क नहीं पड़ता, एक भी अगर ज्यादा हो, मान लो फोर पॉजिटिव होते और फाइव नेगेटिव भी होता ना, तब भी हम कहते कि ये ऑब्जेक्ट चार्ज्ड है। क्यों? क्योंकि इसमें एक यूनिट चार्ज ज्यादा है, वो पॉजिटिव ज्यादा हो या नेगेटिव ज्यादा हो उससे फर्क नहीं पड़ता है, पर ये ऑब्जेक्ट चार्ज हो जाएगा। और ये ऑब्जेक्ट चार्ज कंटेन करने के बाद भी एज because इसने इक्वल चार्ज कंटेन करा हुआ है पॉजिटिव और नेगेटिव, तो it will be an uncharged object. And this is very important to understand, क्योंकि ये हमारा आएगा आगे टॉपिक। अब देखो यहाँ पर दस an object, okay okay let me clear this out.
जस्ट अ सेकेंड, ये लाइन इंपॉर्टेंट है जो हम पढ़ने वाले हैं। This one, the object on losing the extra charge becomes an, uh, uncharged object. क्या हुआ इसका मीनिंग? इस लाइन की मीनिंग यही है। ओके, यहाँ पर मैंने बताया कि ये क्या है, this one, ये हम बात कर रहे थे कि ये चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, इसको टच करके, टच तभी करेंगे when it will be when it will be safe for us to touch, right. किसी भी शॉक को हम नहीं ऐसा अलाउ करेंगे, इनवाइट करेंगे आ जाओ शॉक लग जाओ, नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर वो बिल्कुल सेफ नहीं है तो we will use metallic wire. क्यों? अर्थिंग कनेक्ट करने के लिए, अर्थ से कनेक्ट करने के लिए। यहाँ पर हमारे बॉडी के थ्रू अर्थ से कॉन्टैक्ट हो जा रहा है, और यहाँ पर एज because हम बॉडी को खतरे में नहीं डालना चाह रहे तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इन this case यहाँ पर हम वायर के थ्रू कर कॉन्टैक्ट करवा रहे हैं अर्थ का। तो इस चा-, इस ऑब्जेक्ट का क्या होगा, ये क्या था, नेगेटिवली चार्ज्ड ऑब्जेक्ट। अभी मैंने कॉन्सेप्ट बताया कि नेगेटिवली चार्ज्ड ऑब्जेक्ट होगा मतलब इसमें पॉजिटिव चार्ज से ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होंगे, तो ये चार्ज कहला रहा है, ठीक है। तो जैसे ही हम इसे कॉन्टैक्ट में लाएँगे अर्थ के, नेगेटिव चार्ज जो एक्स्ट्रा है ना वो इसमें चले जाएँगे, अर्थ में चले जाएँगे, ठीक है। यही तो प्रोसेस है ना अर्थिंग का। एक्स्ट्रा चार्ज को अब अर्थ में भेज दो, जाओ अर्थ में चले जाओ, आ गया अर्थ के अंदर ये चार्ज। अब इस ऑब्जेक्ट में चार्ज तो होंगे ही, पर दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए। मान लो इसमें पाँच नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होगा, मान लो इस केस में पाँच नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होगा, एक्सप्लेन कर दूं मैं डायग्राम के थ्रू। ओके, मान लो ये ऑब्जेक्ट था, इसमें चार पॉजिटिव चार्ज थे और आठ नेगेटिव चार्ज थे, तो हम कह रहे हैं कि क्या ये ऑब्जेक्ट नेगेटिवली चार्ज है, इसमें नेगेटिव चार्ज ज़्यादा है। इसको आप हैंड से टच करो, फिर से बना लो, बड़े सुंदर से हाथ को बना दिया मैंने, या फिर अपने आप मान लो शॉक का टेंशन है, हाथ हटाओ, बिल्कुल टच नहीं करो, क्या करो, इसको मेटालिक वायर से टच कर दो, कॉन्टैक्ट कर दो, ठीक है, कॉन्टैक्ट में ला दो। अब यहाँ पर क्या कर दो, ये अर्थिंग हो गई, इधर इधर से भी अर्थिंग हो जाएगी, तो जो सेफर होगा will have to, देखो ये तो ठीक है, ये मेटालिक वायर वाला, ये टच वाला केस जो है ना, इसको प्रिवेंट कर सकते हैं हम। अब यहाँ पर जैसे ही हम कनेक्ट करेंगे तो क्या होगा, एक्स्ट्रा चार्ज ये ड, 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 ड करके आना शुरू हो जाएगा। कहाँ आना शुरू हो जाएगा, अर्थ के अंदर चला जाएगा, अर्थ खुशी खुशी उसको ले लेगा। जैसे ही नेगेटिवली चार्ज यहाँ, नेगेटिव चार्ज यहाँ से निकल गए, यहाँ पर क्या हो गया, चार्ज यहाँ पर बराबर हो गए। अब ये क्या हो गया, इससे दोबारा बनाते हैं तो चार नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज हो गए और चार नेगेटिव चार्ज हो गए। अब इस ऑब्जेक्ट को हम कहेंगे अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट। क्यों कहेंगे, क्योंकि मैंने बताया चार्ज हर ऑब्जेक्ट में प्रेजेंट होगा, ये बिल्कुल से याद रखना है हमें। अनचार्ज्ड को ऐसा नहीं सोचना कि ये सब पॉजिटिव नेगेटिव का अस्तित्व खत्म कर दिया, बिल्कुल नहीं। बट, बट डिफरेंस is कि यहाँ पर एक चार्ज कोई ज्यादा हो जाएगा, पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, और जब हम अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट की बात करेंगे तो उसमें दोनों चार्ज इक्वल होते हैं, ठीक है।
Okay, now let us go with the go to the sentence. The uh, this one, the object on losing the extra charge becomes an uncharged object. I hope कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर कहीं प्रॉब्लम हो तो you can tell me, I will help you to understand again. Now moving to next line. Okay, just a second. Yes, now we thus observe that putting a charged object in contact with the earth, earth के कांटेक्ट में लाओ किसी चार्ज्ड ऑब्जेक्ट को, क्या करवाता है अर्थ? उससे सारा चार्ज लूज करवा देता है। अब सारा चार्ज लूज करवाने का कॉन्सेप्ट आई होप आप समझ चुके हो कि खत्म नहीं कर देता है कि एकदम नेगेटिव पॉजिटिव को ये विनाश कर दिया, नहीं नहीं नहीं, क्या करता है, जो एक्स्ट्रा होते हैं ना, मान लो कुछ फुदक फुदक के एक्स्ट्रा चले गए, नेगेटिव एक्स्ट्रा हो गया, पॉजिटिव एक्स्ट्रा हो गया, उनको निकाल देते हैं। उनको निकाल देंगे तो क्या कहेंगे, ऑब्जेक्ट अनचार्ज हो गया। आप कहीं नहीं पढ़ोगे कि अनचार्ज ऑब्जेक्ट चार्ज लेस होते हैं, नहीं होते हैं, इक्वल होते हैं, हम उनको अनचार्ज की कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं। Okay, we call this process as earthing of the given object. I hope ये समझ में आ गया आपको, ठीक है। अर्थिंग क्या है, अर्थ को, अर्थ को कैसे याद करोगे आप, अर्थ को चार्ज पास कर देना, अर्थिंग, राइट। कहते हैं ना किसी भी प्रोसेस को बना देते हैं हम, ब्रीथ से ब्रीथ करते हैं तो ब्रीदिंग प्रोसेस बना दिया, तो वैसे अर्थ को हम चार्ज दे रहे हैं तो अर्थिंग आराम से, ठीक है। Earthing that is putting in contact with the earth, इसका मीनिंग बेसिकली यही होता है कि अर्थ के कॉन्टैक्ट में किसी चीज को पुट करना causes a charged object to lose its charge. This fact has many practical applications in our daily life. ठीक है, we always earth the metallic body of all electrical appliances and devices. मैंने आपको अभी एग्जांपल बताया ना, जो हेवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं, रेफ्रिजरेटर हो गया, आयरन हो गए, इनमें थ्री प्लग होते हैं। आप देख लो, कोई भी आप हेवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस देखो, इंडक्शन देखो, इन सारी चीज़ों में आप देखते हो थ्री पिन होता है। इन पर छोटे जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं वहाँ पर आप देखोगे टू प्लग होते हैं ना, टू पिन होता है, ऐसा आप देखे होगे ना। Okay, if I I be able to draw well, let us see. ये देखो कुछ ऐसे होते हैं ना, ऐसा ऐसे करके होते हैं, इसमें दो ऐसे दो निकले रहते हैं, है ना, और एक होता है ऐसा करके, ये इसमें आप देखोगे तो इसमें तीन दिए रहते हैं, वन टू एंड थ्री, समोसा जैसा लग रहा है, ठीक है, आप याद कर सकते हो। तो जब भी आप ये जो है ना, ये इसमें जो ऊपर वाला पॉइंट होता है ना, ये अर्थिंग के लिए होता है, क्योंकि ये सब हेवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं, तो शॉक ना लगे हमें, तो उसके लिए क्या किया जाता है कि जो एक्स्ट्रा चार्ज है उसको बोला जाता है अच्छा जाओ अर्थ ले लो तुम, हमारी तरफ से तुम्हें गिफ्ट मिल गया। क्या मिल गया? चार्ज मिल गया, ठीक। That we use in practice. These helps to keep their bodies uncharged and saves us from electrical shocks. बिल्कुल शॉक नहीं लगाना अपने को, तो हम अर्थ से थोड़ी हेल्प ले सकते हैं, हमारा हक बनता है, है ना, ठीक है। Moving to next, Page. Methods of charging up. अभी तक हमने पूरी स्टोरी पढ़ी कि चार्ज बेसिकली अर्थिंग क्या है, अर्थ को चार्ज पास कर देना है ना, ठीक। एंड नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा कि बेसिकली होता क्या है, जब भी हम अर्थिंग करते हैं तो हमें क्या पता है कि चार्ज्ड ऑब्जेक्ट अनचार्ज्ड हो जा रहा है, क्योंकि उसका सारा चार्ज कौन ले ले रहा है, एक्स्ट्रा चार्ज अर्थ ले ले रहा है, ठीक है। हमने उसको अनचार्ज कर दिया, अभी तू इक्वल होके खुश हो जा। अब यहाँ पर we are going to talk about methods of charging up, कैसे हम, अ, डिफरेंट मेथड्स के थ्रू ये काम कर सकते हैं, चार्जिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो पढ़े हम वन बाय वन। सबसे पहले देयर आर थ्री मेथड्स, ये याद कर लेना है, थ्री, ठीक। कौन कौन से? सबसे फर्स्ट बाय रबिंग और फ्रिक्शन, रबिंग और फ्रिक्शन रगड़ना, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्टैक्ट और कंडक्शन, कॉन्टैक्ट मिलाना, चीज़ों को कंडक्ट करवाना, कैसे करवाएँगे हम, we will see. And third is induction. अभी आपको ये रबिंग और फ्रिक्शन तो नोन है, ठीक है, आपने देखा हुआ है, हमने रबिंग रबिंग की बात करी थी ना, याद करो जब भी हमने बात करा था सिल्क रॉड और सॉरी सिल्क क्लोथ और ग्लास रॉड के बारे में, तो हम क्या कर रहे थे, दोनों को रब ही तो कर रहे थे ना, तो वहाँ पर चार्ज इंडक्शन चार्ज हमने इंड्यूस करवाया था, तो वो तो आपको नोन है, पर हम फिर भी यहाँ पर देख लेते हैं अभी, और एक एक मेथड को हम डिटेल में पढ़ेंगे वन बाय वन, ठीक है। सबसे पहले let us go with the first one which is charge, charging by rubbing और friction. We have already learned about this method in the previous pages. मैंने अभी अभी जो आपको बोला, बुक ने भी वही बोल दिया, बड़ा समझदार है बुक, मुझे पहले से पता था बुक क्या बोलने वाला है। See here different insulator type objects get charged by rubbing them against some other suitable object. मतलब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, कुछ, अ, ऑब्जेक्ट्स को जो चार्ज नहीं है, ठीक है, अनचार्ज्ड है, उनको हम क्या कर रहे हैं, उनको हम किसी और मटेरियल से रब करके चार्ज कर देंगे, ठीक है। हम किसी और मटेरियल से रब करके, जैसे ये ग्लास रॉड हो गया, ये सिल्क क्लोथ लाया हमने, बोले कैसे नहीं चार्ज होगा तू, आजा, इस सिल्क क्लोथ से रब करके हमने क्या कर दिया, इसको चार्ज कर दिया, ठीक है। चार्ज करने का मतलब क्या है, ये मजे से ना अनचार्ज बैठा था, अनचार्ज का कॉन्सेप्ट बताया ना मैंने, इक्वल पॉजिटिव इक्वल नेगेटिव, इस ये आया और इससे रबिंग करी, नहीं ये फाइटिंग साइटिंग, और अपने चार्ज इसको दे दिया इसने, अपने चार्ज अगर ये इसको दे देगा तो इसके पास चार्ज कम हो जाएँगे कि नहीं हो जाएँगे, तो इसके पास भी चार्ज का डिसबैलेंस हो गया, हो गया ना। मान लो कि ये इसने दान कर दिया तो कम होंगे कि नहीं कम होंगे इसके पास चार्ज, तो ये क्या हो गया, चार्ज हो गया, अपना चार्ज कम करके, ये तो मान लो चार्ज ऑब्जेक्ट था तभी तो इसको दे पाया ना चार्ज, नहीं तो कैसे कर पाता। और ये तो अनचार्ज था, ये तो अनचार्ज था, लेकिन इसने क्या कर दिया ना, बदमाश ने अपने चार्ज इसको खिसका दिए, तो ये, अ, चार्ज हो गया, ठीक है, इसमें भी आ गया चार्ज, ये मैं चार्ज हो गया, ठीक है, okay. So charging by rubbing और फ्रिक्शन आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, और अगर आप नहीं पढ़े हो तो please go and watch my first two videos, वहाँ पर बहुत अच्छे से इलाबोरेट वे में मैंने समझाया है कि बेसिकली रबिंग क्या कर रहे हैं हम, रब कैसे कर रहे हैं, कैसे चार्ज इंड्यूस हो रहा है एंड ऑल, आप उसे देख लो। Next let us move to charging by contact और कंडक्शन।
क्या करते हैं देखते हैं। इन दिस मेथड, इस मेथड में हम क्या करते हैं, given uncharged object is charged up by bringing it in direct physical contact with another charged object. ठीक है, डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट, एक ये लाइन तो आपको समझ में आ गई, दिस वन, कि अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, उस क्या कर रहे हैं हम, उसको चार्ज कर रहे हैं। यही तो करना है ना अपने को, चार्ज तो करना है। हम चार्ज करने के मेथड समझ रहे हैं कि किसी चीज़ को कैसे चार्ज कर रहे हैं। तो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट को हम चार्ज करेंगे कैसे, उसको डायरेक्टली फिजिकल कॉन्टैक्ट में लाके, किसके, चार्ज्ड ऑब्जेक्ट के। मान लो ये चार्ज ऑब्जेक्ट है और ये अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, ये फिजिकल कॉन्टैक्ट में ले आए, आ जाओ दोनों कॉन्टैक्ट कर लो, ठीक, और अपने में चार्ज की शेयरिंग कर लो, ये काम करते हैं। अब यहाँ पर next line, the charge on the original charged object, the charge on the original charge object, कौन था original charge object, this one. यहाँ पर मैंने ये बनाया ना, याद रखना यही है, ये हो गया ओरिजिनल चार्ज ऑब्जेक्ट पे जो चार्ज था वो क्या हो गया, शेयर हो गया इन दोनों के बीच में, ऑब्जेक्ट के बीच में। Hence the originally uncharged object also get charged up. पहले से कौन अनचार्ज्ड था, ये था ना, दिस वन, ये अनचार्ज था, मैंने बोला ना ये अनचार्ज था और ये चार्ज था, दिस वन, ये फिजिकल कॉन्टैक्ट में आ गया इसके और इसको भी क्या कर दिया उसने, चार्ज कर दिया। ये बदमाश है ना। चलो आगे देखते हैं, ये एक्टिविटी है। अब ये एक्टिविटी देखने से अच्छा हम इसको बना लेते हैं, मेहनत कर लेते हैं, है ना। कुछ नहीं करना, एक स्टैंड लेंगे, स्टैंड तो हम बड़ा ले रहे हैं, मज़ा आ रहा है हमें स्टैंड लेने में। सारे एक्सपेरिमेंट में हम क्या कर रहे हैं, एक स्टैंड ले रहे हैं जिसका कलर मैंने चेंज कर दिया, मुझे अच्छा नहीं लगा। यहाँ पर हम मान लो ये स्टैंड का एक हो गया कि ठीक है, यहाँ से जो चीज़ लटकाना है लटका दो। हमने यहाँ से एक थ्रेड लटका दिया, मान लो सिल्क का थ्रेड ले लिया हमने, ठीक है, सिल्क का थ्रेड ले लिया और यहाँ पर हमें कुछ लटकाना है। तो यहाँ पर आप, अ, थर्माकोल बॉल होते हैं ना, छोटे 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 आप देखते हो, अ, बर्थडे पार्टीज वगैरह में भी छोटे छोटे थर्माकोल ऐसे फूक दो उड़ जाएँगे सब। वो थर्माकोल बॉल ले लो, ले लो, ठीक है, ले लिया। और देखते हैं बुक में और दिया है कुछ लेने के लिए, थर्माकोल बॉल और पिथ बॉल। पिथ बॉल छोटा सा बॉल होता है बेसिकली, अ, किस चीज़ का बना होता है ना, बहुत, अ, वुड का बना होता है, ठीक है, लकड़ी बहुत ही हल्की, बहुत ही हल्की, ठीक है, बहुत हेवी वेट नहीं लेना, हमने पढ़ा था पहले ही कि लाइट वेटेड चीज़ें लेनी है हमें। तो थर्माकोल बॉल आपको पता है बहुत लाइट वेट होता है। पिथ बॉल भी आप याद रखो, ऑल्दो यहाँ पर चलो ठीक है हम थर्माकोल बॉल का एग्जाम्पल ले सकते हैं, बट पिथ बॉल अगर दिया हुआ है तो we should know pith ball क्या होते हैं। तो बहुत ही हल्की लकड़ी का वो, अ, मटेरियल का बना होता है, बहुत ही हल्का, लाइट वेटेड। मान लो यहाँ पर दोनों में से कोई, कोई भी चीज़ ले लो, आपकी मर्जी, ठीक है, आपका जो मन करे आप ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं नहीं डा-, बोलूँगी कि ये लो वो लो। अब ले लिया, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे थोड़ी सी बदमाशी, यही करते आए हम। हम यहाँ पर लाएँगे, ये तो ये क्या है, ये क्या है, ये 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 कैसे समझ में आएगा, ये इसको मैंने ग्रीन कर दिया, ये कलर काम करने वाला काम बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है आपको समझाने के लिए। ये जो कर दिया मैंने, ये अनचार्ज्ड है, क्या है, अनचार्ज्ड। अब आपको पता है अनचार्ज्ड का मतलब बच्चों आपको पता है कि चार्ज्ड इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे इसमें, तो ये अनचार्ज्ड हो गया। हम करने वाले हैं क्या, खुराफात करने वाले हैं ना, ठीक है। कैसे, ये हम लाए यहाँ पर एक ग्लास रॉड। ग्लास रॉड की कहानी पुरानी हो चुकी है, हम पढ़ चुके हैं। ग्लास रॉड को हम किससे रब करते थे? सिल्क क्लोथ से करते थे ना। तो हमने ना इस ग्लास रॉड को वही काम किया। ये सिल्क क्लोथ हमारा दूर कहीं रखा हुआ है किसी और रूम में, ठीक। हम गए उस रूम में, ये मान लो रूम है, इस रूम में गए, इस, इस, अ, अ, ग्लास रॉड को लेकर गए, इस ग्लास रॉड को लेकर गए। यहाँ पर बना दूँ एक और, ये ग्लास रॉड यही वाला है, ऐसा नहीं सुनना दो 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 ले आई मैम, नहीं नहीं नहीं, एक ही है, यही वाला, दिस वन, ठीक। इसको यहाँ ले गए और इससे रब कर दिया हमने, इन दोनों को क्या कर दिया, रब कर दिया। इस ग्लास रॉड को इस सिल्क क्लोथ से ऐसे रगड़ दिया, रगड़ दिया, ठीक। जैसे ही हम रगड़ेंगे, वी ऑलरेडी नो कि क्या होगा, इस ग्लास रॉड पे चार्ज आ जाएगा, है ना। कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अगेन नहीं समझ में आ रहा है तो see my last lectures, positive charge आ जाएगा, ठीक। अब ये पॉजिटिव चार्ज वाला ग्लास रॉड लेकर हम खुशी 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 रूम से बाहर आएँगे, यहाँ लेकर आ गए। अब थर्माकोल बॉल देखो तुम्हारा क्या होता है, हम इसे ले आए थर्माकोल बॉल के सामने, ठीक है, ले आए। अब ये थर्माकोल बॉल जो है ना, ये तो बड़ा खुश हो गया, अरे वाह मेरे पास चार्ज्ड ऑब्जेक्ट आ गया, आई एम सो हैप्पी। तो ये क्या करेगा, अट्रैक्ट हो जाएगा इसकी तरफ, नहीं ये मान लो कि ये थ्रेड है ना, खींच जाएगा इसकी तरफ, ऐसा हो जाएगा, ऐसा क्या हो जाएगा, ऐसा। मैम ये देखो, ये मैंने ब्लैक से बना दिया, बिल्कुल ऐसा नहीं, कुछ बोलना नहीं है मुझे कि नहीं, ठीक है। टेढ़ा हो गया, ऐसा अट्रैक्शन हो गया, खींचा चला गया किसकी तरफ, ये ग्लास रॉड की तरफ। अरे मैं तो तेरी तरफ खींचा चला गया, क्यों, क्योंकि तुम हो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट, तो खींचा चला गया। अब जैसे ही ये इसकी तरफ खींचा चला जाएगा, इस चार्ज ऑब्जेक्ट से, चार्ज्ड ऑब्जेक्ट में क्या होगा, इस सॉरी सॉरी ये वाला क्या है, ये अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, दिस वन। अरे अरे अरे, okay just wait wait, fine, let me use a different colour. कौन सा चूज करें, ऑरेंज कर लेते हैं। ये अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट था, हमने पढ़ा था, ठीक है। जैसे ही इसके इफेक्ट में आया positive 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 and positive, ठीक है, क्या होगा यहाँ पर फिर, ये पॉजिटिव चार्ज इसको शेयर कर देगा। हमने पढ़ा ना अभी, शेयरिंग हो जाती है चार्ज की। ये पॉजिटिव चार्ज कहाँ से, ग्लास रॉड से, क्योंकि ये बेचारा तो अनचार्ज्ड है ना, इसके सामने ये आया, अच्छा तुम अनचार्ज्ड हो, ये इसके पास गया ही था ना, खुशी खुशी मारी ये चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, और ये आया तो बोला तुम अनचार्ज्ड हो, ले लो मेरे कुछ चार्ज ले लो। तो जैसे ही इसने अपने चार्ज दिए, ये पिथ बॉल क्या हो गया, ये इसमें आ गए positive charge. Already charge present है, पर इसने पॉजिटिव चार्ज क्या कर दिया, एक्स्ट्रा कर दिया कि नहीं कर दिए, कर दिया ना, किसने, बदमाश सिल्क रॉड ने। ये लो आया हुआ है, खुश खुश है, मैंने ना इसको चार्ज दे दिया, I am so happy, we are going to be very good friend, ठीक है। मान लो कि इसने अपने चार्ज दे दिए, अब खुश है कि हम दोनों, पर अब क्या होगा, एक बार तो यहाँ अट्रैक्शन हो गया, ये पिथ बॉल जो है ना, ये थर्माकोल बॉल या पिथ बॉल, ये तो बड़ा अट्रैक्ट हो गया इसकी तरफ। यहाँ पर देखो दिस वन अट्रैक्ट हो गया कि अरे अरे चार्ज्ड ऑब्जेक्ट आया, ये चार्ज्ड ऑब्जेक्ट ने भी कहा चलो ठीक है दोस्त बनाना है, चार्ज दे देता हूँ उसको। उसने क्या कर दिया, अपने चार्ज को ट्रांसफर कर दिया।
स्टोरी क्या हो जाती है ना, जैसे ही ये पिथ बॉल पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा ले लेता है तो यहाँ पर अब इसको क्या कहेंगे, चार्ज ऑब्जेक्ट कहेंगे। और चार्ज ऑब्जेक्ट में कौन सा चार्ज ज़्यादा हो गया, पॉजिटिव चार्ज हुआ ना ज़्यादा, ये ना भाग जाता है इसके पास से, ये भाग जाता है तुरंत, ये भागता है ऐसे। देखो ये, ये टेढ़ा हुआ था ना, अभी टेढ़ा था ना यहाँ पर, तो ये मान लो कि पिथ बॉल है, ये पिथ बॉल है, इसमें पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा हो गए, क्यों? क्योंकि इसके दोस्त ने आके इसको दे दिया। तो यहाँ पर पहले तो यहाँ था फर्स्ट पोजीशन, जैसे ही इसने देखा आयरन, अरे ग्लास रॉड आया चार्ज लेके, सेकंड पोजीशन पे पहुंच गया। यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज था, इसने दे दिया कि अरे ये तो मेरा दोस्त बनेगा। पर क्या होता है, जैसे ही इसका पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होता है ये वापस से फर्स्ट पोजीशन पे भाग आता है। किसको छोड़ के? ग्लास रॉड को छोड़ के। बताओ जल्दी, क्यों छोड़कर आ गया ग्लास रॉड को? क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है कि like charges repel each other. पहले तो इसे नहीं पता था ना, पहले तो इसे नहीं पता था जब जा रहा था ये कि जब ये अट्रैक्ट हो रहा था कि क्या है, इसे तो बस दिखा कि अरे कोई चार्ज ऑब्जेक्ट आ रहा है, ये कूद कर चला गया उसके पास। लेकिन चार्ज ऑब्जेक्ट ने कितना अच्छा काम किया, उसको चार्ज दिया, पर जैसे ही इसने चार्ज ले लिया ये भाग गया वापस। क्यों? क्योंकि पहले तो अट्रैक्शन हुआ चार्ज ऑब्जेक्ट के लिए, बट जैसे ही चार्ज इसमें पास हो गया ये भाग गया दूर। तो स्टोरी समझ में आई, अगेन रिपीट कर रही हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ग्लास रॉड को चार्ज करते हैं। कैसे? सिल्क क्लोथ से रब करके। ग्लास रॉड में आ गया पॉजिटिव चार्ज, उस ग्लास रॉड को हम लाते हैं थर्माकोल बॉल के पास। हम जब उसको सामने लाते हैं थर्माकोल अट्रैक्शन शो करता है ग्लास रॉड के लिए, दोनों में हो जाता है फिजिकल कॉन्टैक्ट। ग्लास रॉड से चार्ज पास हो जाते हैं थर्माकोल बॉल को, ग्लास रॉड करना चाहता है दोस्ती, पर जैसे ही थर्माकोल बॉल या पिथ बॉल चार्ज ले लेता है वो भाग जाता है उससे दूर, राइट। क्यों भाग जाता है? क्योंकि उसमें भी पॉजिटिव चार्ज ही आ जाते हैं और पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे को क्या कर देते हैं, रिपेल, ठीक है। रिपेल, रिपेल का साइन ऐसा नहीं होना चाहिए ना, ये रिपेल, दोनों एक दूसरे से दूर भाग गए, ठीक है। तो ये पूरा जो प्रैक्टिकल यहाँ पर दिया हुआ है, देखो ये, ये पूरा यही चीज़ ये पूरी लिखी हुई है। The suspended ball first get attracted toward the glass charge rod, पहले अट्रैक्ट होता है, जैसे ही उसके कॉन्टैक्ट में आता है it share its charge, gets charged up and gets repelled away from it, दूर भाग जाता है। The suspended ball acquires a charge by coming in contact with a charged rod. Thus a simple illustration of charging by contact or conduction. समझ में आ गया हमें। The charge thus acquired by contact by the uncharged object depends on the size of the two objects and the materials they are made up of. This is important, ठीक है। ये छोटी-छोटी चीज़ें बहुत काम क-, अ, में, मतलब बेसिकली हमारे नॉलेज में बहुत हेल्प करती हैं, हम सीनियर क्लास में जाते हैं तभी। तो जो, अम, चार्ज एक्वायर कर रहा है ना अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट, वो किस पे डिपेंड कर रहा है? दोनों ऑब्जेक्ट के साइज पे और किस मटेरियल के वो बने होते हैं इस पे भी। If both the charged and uncharged object are identical then they acquire equal charges, ठीक है। अगर मान लो दोनों एक जैसे ऑब्जेक्ट है।
तो वो क्या करते हैं, इक्वल चार्ज एक्वायर कर लेते हैं, ठीक है। शेयरिंग हो रही है ना, तो इक्वल इक्वल शेयर कर लेते हैं, ठीक, ओके। सो, uh, इस सेशन को हम यहीं पर एंड करते हैं। थर्ड टॉपिक हमारा है induction, charging by induction, which is, which again is a very important topic, वो हम डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। टिल then अगर आपको कहीं डाउट है तो let me know and, uh, just keep revising everyone. Till then just stay safe and take care. Bye bye.